Hello my dear student, कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। I hope कि आप सभी अच्छे हैं और अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से कंप्लीट कर रहे हैं। आज हम इस वीडियो में बचे हुए महीनों में तैयारी का Best Time Table आप सभी के लिए हम लेकर आए हैं कि बचे हुए जो आपके महीने हैं बोर्ड परीक्षा में पेपर देने से, तो आपको किस तरह से टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ना चाहिए, आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए ताकि आप 95 मार्क्स जो है 95 प्लस मार्क्स आप हर एक सब्जेक्ट में लेकर आएँ। तो आज के इस वीडियो में हम यही सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे और आपके लिए एक सटीक टाइम टेबल हम लेकर आए जिसमें हम सारी चीज़ें बताएंगे कि कौन से सब्जेक्ट पर आपको कितना समय देना है और आपको स्कूल और जो पढ़ाई है अपनी कैसे मैनेज करना है, सारी चीज़ों के बारे में हम बताएंगे। ऑल स्टूडेंट के लिए आज का ये वीडियो है। हाई स्कूल के भी स्टूडेंट वीडियो देख सकते हैं और जो 12th के विद्यार्थी हैं वो भी वीडियो देख सकते हैं। Topper आपको बनना है तो ये टाइम टेबल को फॉलो करना आप लोग स्टार्ट कर दीजिए जो हम इस वीडियो में बताए हैं। पूरा टाइम टेबल एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी तैयारी को बेहतर बनाएगा। जितने भी स्टूडेंट 95 प्लस मार्क्स लेकर आना चाहते हैं हर एक सब्जेक्ट में, वो लेकर आएंगे ये टाइम टेबल के हिसाब से। तो चलिए देखते हैं और ये इंपॉर्टेंट वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, काफ़ी मेहनत लगा इसके लिए, तो एक बार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, हर एक सब्जेक्ट के लिए टाइम टेबल है, जो हाई स्कूल के हैं सब्जेक्ट के लिए है वो भी अपना यहाँ पर लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपका टाइम रहेगा, यानी जो आप टाइम होता है ना, टाइम रहेगा, यहाँ पर सब्जेक्ट रहेगा यानी विषय कि आपको कितना देना है। फिर मैं आपके लिए एक स्ट्रैटेजी लेकर आऊँगा कि मान लीजिए ये नहीं पसंद आ रहा, फिर आप दूसरा वाला ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सुबह 4 बजे से 6 बजे तक क्या करना है आपको, मॉर्निंग में आपको जो मॉर्निंग में सुबह 4 बजे से 6 बजे तक आपके पास कितना है, 2 घंटे हैं। 2 घंटे क्या करने प्यारे विद्यार्थी, हर दिन 2 सब्जेक्ट के, यानी 1 घंटे प्रत्येक सब्जेक्ट पर आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। देखिए रिवीजन करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और रिवीजन इस टाइम पर यानी मॉर्निंग के टाइम पे करना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसलिए फ़ायदेमंद साबित होता है क्योंकि इस समय माइंड जो होता है वो रिलैक्स होता है और जो याद होने की क्षमता होती है वो काफ़ी तेज़ी से हो जाती है। यहाँ पर माइंड आपका शांत होता है, आपको क्या है फेसबुक, व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन यहाँ पर ज़्यादा नहीं पहुँचता है और फ़ोन को क्या है दूर रख कर आप स्टडी कीजिएगा। तो मॉर्निंग में क्या है माइंड फ्रेश रहता है, तो इसलिए जो रिवीजन है 2 घंटे हर एक सब्जेक्ट पर, एक सब्जेक्ट पर 1 घंटा ज़रूर दीजिए, यानी 2 सब्जेक्ट पर आपको मॉर्निंग में रिवीजन करना है, ठीक है। तो हर दिन आपको क्या है 2 सब्जेक्ट, मान लीजिए कि एक दिन आपने क्या है मैथ कर लिया, या एक दिन केमिस्ट्री कर लिया, या एक दिन समाजशास्त्र कर लिया और एक दिन शिक्षा शास्त्र। तो शिक्षा शास्त्र और समाजशास्त्र 2 दिन क्या है, मतलब एक ही दिन में 2 सब्जेक्ट का आपने रिवीजन कर लिया। 1 घंटा आपको किस पर देना है, 1 घंटा कोई अन्य सब्जेक्ट पर और 1 घंटा कोई अन्य सब्जेक्ट पर, यानी 2 घंटा आपको हर दिन मॉर्निंग में 4 बजे से 6 बजे तक, यानी 2 घंटे देना है, ठीक है, रिवीजन पर। समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए अब यहाँ पर मैं एक शेड्यूल बना दिया, जैसे अब आप लोग देखेंगे कि डायरेक्ट मैं 2 बजे से आ गया है। तो 2 बजे से मैं क्यों आया हूँ मैं आगे आपको बताऊँगा। देखिए 2 बजे से 3 बजे तक, यानी दोपहर के 2 बजे से 3 बजे तक आपको क्या करना है, भूगोल यानी जियोग्राफी, जियोग्राफी के इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं इसको तैयार करना है। जियोग्राफी की जगह पर आपका समाजशास्त्र भी हो सकता है, ठीक है, इतिहास भी हो सकता है, तो ये नहीं कि जियोग्राफी ही होगा। तो मैं मान लीजिए कि एक एग्जाम्पल के साथ में मैं यहाँ पर भूगोल का लेकर आया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपका सामाजिक विज्ञान भी हो सकता है, यहाँ पर आपका केमिस्ट्री भी हो सकता है। तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को क्या करना है, आपको तैयार करना है। मैं वीडियोज भी लेकर आता हूँ आप सभी के लिए, और आप लोगों ने क्वेश्चन बैंक तो ले ही लिया होगा, उससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तैयार कीजिए। 1 घंटा आपको यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। ये टाइम टेबल है स्टूडेंट, इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा, लिख लीजिए, ठीक है, और दीवार पर अपने चपका लीजिए, क्योंकि आपको इसी के हिसाब से क्या है तैयारी करना है यदि आपको अच्छे मार्क्स लेकर आना है हर एक सब्जेक्ट में तो, ठीक है। इसी तरीके से और स्टे जो स्ट्रैटेजी है इसी फॉलो करके तभी आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। उसके बाद में देखिए 3 बजे से 4 बजे तक, यहाँ पर भी आपका 1 घंटा है, ठीक है। 3 बजे से 4 बजे तक समाजशास्त्र, सोशियोलॉजी। अब यहाँ पर देखेंगे मैंने ऑल सब्जेक्ट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर मान लीजिए कि समाजशास्त्र नहीं है आपका, यहाँ पर क्या है बायोलॉजी आ जाता है, या साइंस आ जाता है, या आपका यहाँ पर क्या आ जाता है नागरिक शास्त्र आ जाता है, ठीक है। तो समाजशास्त्र नहीं, आपका कोई भी सब्जेक्ट आ सकता है, लेकिन मैंने एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर समाजशास्त्र सोशियोलॉजी लिख दिया है, ठीक है। यहाँ पर आपका जो भी सब्जेक्ट फिट होता है वो आप यहाँ पर लगा दीजिएगा। उसके बाद में देखिए 4 बजे से 5 बजे तक, ठीक है, 4 बजे से 5 बजे तक आर्ट यानी जो ड्राइंग होता है, गृह विज्ञान लड़कियों के लिए, इतिहास और अर्थशास्त्र, ये अलग अलग है स्टूडेंट, आप देख सकते हैं कॉमा लगा है, किसी का आर्ट होगा, किसी का गृह विज्ञान होगा, किसी का इतिहास होगा और किसी का अर्थशास्त्र होगा, ठीक है। तो जो भी आपका सब्जेक्ट है यहाँ पर आप 4 बजे से 5 बजे तक यानी 1 घंटा इसमें भी है, तो इस पर आप टाइम दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए 7 बजे से 8 बजे तक क्या करना है आपको, अंग्रेजी यानी इंग्लिश को पढ़ना है, ठीक है। इंग्लिश तो कंपलसरी है, चाहे हाई स्कूल हो या इंटरमीडिएट, साइंस हो या आर्ट, दोनों में आपको अंग्रेजी यानी इंग्लिश को पढ़ना पड़ेगा, तो इस पर भी आप 1 घंटा दे दीजिए, ठीक है। फिर 8 बजे से 9 बजे तक क्या करना है, 8 बजे से 9 बजे तक हिंदी को पढ़ना है भैया। हिंदी को काफ़ी जो विद्यार्थी है, हमारे प्यारे विद्यार्थी, उसको हल्के में ले लेता है। तो देखिए भैया हल्के में मत लीजिए, क्योंकि कोई सब्जेक्ट हल्का नहीं है। यहाँ पर अपने में सभी क्या है एक प्रकार से प्रतिभाशाली है, सभी विद्वान हैं। हिंदी भी हल्के में मत लीजिएगा, हिंदी व्याकरण जब आप लोग देखेंगे तो क्या है 50 नंबर उसी में रहता है। तो हिंदी का भी आप तैयार कीजिए, हिंदी के इंपॉर्टेंट टॉपिक, गद्यांश, पद्यांश, जीवन परिचय, फिर खंड काव्य, उसके बाद में संस्कृत का गद्यांश, फिर आपको क्या है लिखना पड़ेगा, उसके बाद में निबंध हो गया और आपका पत्र लेखन, ये सब हिंदी के इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपको तैयार करना पड़ेगा। तो ठीक है, इस पर भी आप लोग पढ़िए और हमारे चैनल पर सभी चीज़ों की तैयारी हो रही है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये एक टाइम टेबल है जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में देखिए 9:30 बजे से, देखिए 9:30 बजे से मैंने यहाँ पर क्यों बात की मैं आपको आगे समझाऊंगा। 9:30 बजे से 10:30 बजे तक मॉडल पेपर हल करें या प्रश्न का उत्तर याद कर लीजिए। मान लीजिए कि आप मॉडल पेपर नहीं हल करना चाहते हैं तो आप कोई प्रश्न है जो इंपॉर्टेंट लग रहा है और कठिन है तो उसको याद कीजिए। आपके पास यहाँ पर भी 1 घंटा है। अब मैं आपको थोड़ा थोड़ा डिटेल में समझा दूं कि इसका यानी जो टाइम टेबल मैंने आपको बताया है इसको कैसे फॉलो करना है, किस स्ट्रैटेजी से आपको फॉलो करना है ताकि जो आपकी तैयारी है हर एक सब्जेक्ट की वो अच्छे से हो पाए। अब यहाँ पर देखिए 4 बजे से 6 बजे तक, यानी मॉर्निंग में मैंने आपको उठने के लिए कहा, ठीक है। मॉर्निंग में कहा 2 सब्जेक्ट का रिवीजन कीजिए, ठीक है। रिवीजन करेंगे तो मॉर्निंग में ज़्यादा याद रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोपहर में, ठीक है, दोपहर में क्या करना है 2 बजे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, 6 बजे से आप उठेंगे, ठीक है, 6 बजे उठेंगे। यहाँ पर क्या है, आप एक प्रकार से घूमने फिरने जाएंगे, एक प्रकार से क्या होता है जॉगिंग करने जाएंगे, ठीक है, रनिंग करने जाएंगे। उससे क्या है माइंड को खुला रहता है और जब आप क्या है दौड़ते हैं या आप क्या है टहलते हैं क्या ठंडी हवाओं में, मॉर्निंग के समय हवाओं में, तो माइंड आपका फ्रेश हो जाता है। तो क्या है आपके पास है 6 बजे, यानी 6, 7, 8, ठीक है। तो ये इसमें क्या है आपको नहा धोकर खाना पीना खाकर जो भी आपके काम है, घरेलू काम है, उसको निपटा कर आप स्कूल चले जाते हैं, ठीक है। स्कूल चले जाने के बाद में आपकी 1 बजे छुट्टी होती है, 1 बजे किसी की छुट्टी होती है, किसी का, ठीक है, किसी का 2 बजे छुट्टी है। तो मान लीजिए 1 बजे मैंने रख लिया, ठीक है। अब 2 बजे से आप क्या है 1 बजे आए, 1 बजे से खाना पीना खाया, आधा घंटा रेस्ट किया, आधा घंटा आप लोगों ने क्या किया प्यारे विद्यार्थी, रेस्ट किया। 2 बजे से फिर पढ़ना स्टार्ट कर दिया अपना, ठीक है। 2 बजे से 3 बजे तक 1 घंटा आप अन्य सब्जेक्ट पर दे दीजिए, फिर 3 बजे से 4 बजे तक कोई एक और सब्जेक्ट पर दे दीजिए, फिर 4 बजे से 5 बजे तक, यानी एक एक घंटा आप हर एक सब्जेक्ट पर दीजिए। फिर 7 बजे से 8 बजे तक अंग्रेजी पर आपने दे दिया, 8 बजे से 9 बजे तक हिंदी पर दे दिया। क्योंकि कम टाइम है तो आपको इसी तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी। और जो एक टॉपर स्टूडेंट होता है वो जो स्ट्रैटेजी फॉलो करता है कुछ इसी तरीके से करता है, ठीक है। वो कहीं बाहरी पर नहीं करता, वो बस एक माइंडसेट उसका रहता है कि हमें 95 प्लस मार्क्स लेकर आना है इस वर्ष हर एक सब्जेक्ट में, तो वो माइंड में उसकी फीड रहता है और वो टाइम टेबल बनाकर दीवार पर चिपका लेता है। तो जैसा मैंने टाइम टेबल बनाया है सेम इसी प्रकार से आप लोग बना लीजिए। 8 बजे से 9 बजे तक हिंदी पढ़िए। अब यहाँ पर देखिए 9:30 बजे मैंने क्यों स्टार्ट किया, क्योंकि मैंने आपको आधा घंटा दे दिया। अब आधा घंटा भैया आप लोग खाना पीना खाएंगे ना, रात वाला, रात वाला आप लोग डिनर करेंगे तो आधा घंटा डिनर करने के तत्पश्चात क्या है, 1 घंटा आपके पास और टाइम है, तो आप मॉडल पेपर को हल कर लीजिए, जो मैं वीडियोज बनाता हूँ या important model paper, preview year paper, ठीक है, जो न्यू मॉडल पेपर में लेकर आता हूँ उसका भी वीडियो देख सकते हैं और प्रश्न का उत्तर भी याद कर सकते हैं जो लॉन्ग क्वेश्चन है उसका भी, ठीक है। तो दोनों में से एक कर लीजिए। अब 10:30 बजे के बाद में आप क्या कीजिए, सो जाइए, ठीक है, क्योंकि सोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको 7 से क्या है, आपको 7 से 8 घंटा सोना अनिवार्य है, तो 7 घंटा आप सो लेते हैं, इनफ है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि अब टाइम कम बचा है और आपको क्या है, एक प्रकार से मेहनत करना है। मेहनत करेंगे कुछ भी असंभव नहीं है, सब आपके लिए संभव है। तो ये फॉलो कर लिया। अब मैं एक पूरा एक डिटेल में लेकर आया हूँ, एक अलग है, ये देखिए क्लास 12 स्टूडेंट के लिए। यहाँ पर देखिए सुबह 4 बजे उठे, 6 बजे से यहाँ पर देखिए सुबह 4 बजे से 6 बजे तक हर दिन 2 सब्जेक्ट को जरूर याद करें, यानी रिवीजन करें, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है, इसको आपको रिवीजन करना है। उसके बाद में देखिए 7 बजे से 8 बजे तक उठे, नाश्ता करें, तैयार होकर स्कूल जाएं, जैसे मैंने बताया था। अब आपको यहाँ पर देखिए 6 यानी 1 घंटा आपको यहाँ पर भी मिल जाता है, जैसे कि 6 से 7 में बीच में आपको 1 घंटा मिलता है, तो 1 घंटा जैसे मैंने कहा कि आप लोग उठें और क्या है टहलने जाएं, क्या ठंडी हवाओं में और जाएंगे क्या है मॉर्निंग के समय, तो आपकी माइंड फ्रेश रहता है और एक प्रकार से एनर्जी आपको आती है और जो चीज़ करना चाहते हैं उसके लिए क्या है सारी चीज़ें तैयार रहती हैं और आप अच्छा स्कोर करते हैं। अब आप अच्छा स्कोर ऐसे कैसे करेंगे, देखिए स्टूडेंट क्या होता है, मॉर्निंग के समय माइंड फ्रेश रहता है और आप जो भी अचीव करना चाहते हैं तो मॉर्निंग की जब हवाएं लगेंगी तो आपकी बॉडी पर भी इफेक्ट पड़ेगा। तो 1 घंटे आप ये कर लिया, 7 बजे आए, 7 बजे से 8 बजे तक नाश्ता किया, नहाया धोया और अपना स्कूल निकल लिए। फिर 1 बजे आए, फिर 1 बजे आने के तत्पश्चात खाना पीना खाया, रेस्ट किया, हो गया सारा काम। अब यहाँ पर देखिए 2 बजे से 3 बजे तक कमज़ोर सब्जेक्ट पर ध्यान दीजिए। मान लीजिए जो भी आपका कोई कमज़ोर सब्जेक्ट है, ठीक है, जिस पर आपको लगता है कि भैया ये मेरे लिए कठिन है, ये हमारे लिए सब्जेक्ट क्या है एक प्रकार से बहुत ज़्यादा कठिन है, तो उस पर आपको क्या है ध्यान देना है। कमज़ोर सब्जेक्ट पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है, ठीक है। 1 घंटा है यहाँ पर, तो आप कमज़ोर सब्जेक्ट पर ध्यान दे सकते हैं। उसके बाद में देखिए 3 बजे से 6 बजे तक, अब भैया यहाँ पर देखिए 3 बजे से 6 बजे तक, अब यहाँ पर देखिए कितने सब घंटे हैं, 3, 4 और 5, 3 घंटे यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, ठीक है, 3 घंटे यहाँ पर मिल जाते हैं। तो 3 बजे से 6 बजे तक अपने मजबूत सब्जेक्ट पर ध्यान दीजिए। अब मजबूत आपका सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है, हिंदी भी हो सकता है, समाजशास्त्र भी हो सकता है, भूगोल भी हो सकता है, ठीक है। तो ये तीनों सब्जेक्ट आपके मजबूत हो सकते हैं, तो इस पर भी ध्यान देना है, ठीक है, इस पर भी ध्यान दीजिए। इसके मॉडल पेपर को सॉल्यूशन कीजिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तैयार कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़िए। हमने वीडियो सभी का बनाया हुआ है, तो जाकर देख लीजिएगा।
उसके बाद में देखिए 6 से 7 बजे, यहाँ पर भी 1 घंटा आपको मिल जाता है, तो 6 से 7 बजे तक लॉन्ग प्रश्न को याद करना है, ठीक है। लॉन्ग जो प्रश्न को याद कीजिए या बहुविकल्पीय को तैयार कीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन जो है मैंने बताया था आपको ना, जो बहुविकल्पीय प्रश्न है, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट में आपका बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा जाता है। पर डे 1 घंटा जो है आप हर एक सब्जेक्ट पर, मान लीजिए कि शनिवार को आपने दे दिया समाजशास्त्र पर, तो आप क्या कीजिए रविवार को किस पर दीजिए, आपको हिंदी पर देना है, तो एक एक घंटे बहुविकल्पीय को तैयार कीजिए, क्योंकि 10 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा जाता है और शुरुआत में पूछा जाता है, तो आप लोगों को पता ही होगा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको तैयार कीजिए या जो लॉन्ग क्वेश्चन है उसको लिख लिख कर तैयार कीजिए। उसके बाद में देखिए आखिरी है कि 8 बजे से 10 बजे तक, देखिए 8 बजे से 10 बजे तक मॉडल पेपर कॉपी लिखने का तरीका, वीडियो देखें या जो आपकी प्रीव्यू पेपर है या बुक में आपके पेपर है, तो देखिए 8, 9, 10, 8, 9, ठीक है, आपके पास क्या 2 घंटे हैं, तो 2 घंटे आपको मॉडल पेपर के लिए इनफ है। मॉडल पेपर आप सॉल्व कीजिए या कॉपी लिखने का तरीका देखिए कि टॉपर कॉपी कैसे लिखते हैं, कॉपी लिखने का सही तरीका क्या है, कॉपी लिखते समय हमें कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए, तो ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ठीक है। तो ऐसे ही आपको सारी चीज़ों को करना है। और ये जो आपके लिए मैंने टाइम टेबल बताया है पूरा इंपॉर्टेंट टाइम टेबल है, मैंने आपको एक डिटेल में बता दिया। और ये जो टाइम टेबल है ये आप लोग क्या है एक प्रकार से कॉपी में लिख लीजिए और दीवार पर चिपका लीजिए। अब इसी के हिसाब से अपना पढ़ाई कंप्लीट कीजिए, क्योंकि भैया घूमने फिरने और इंस्टाग्राम पर टाइम वेस्ट करने से कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ पर आपको क्या है मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। जो विद्यार्थी मेहनत करते हैं सब सफलता उन्हीं को कदम चूमती है। तो मेहनत कीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। मैं वीडियोज लेकर आता हूँ, उसको भी देखिए, उसको भी तैयार कीजिए। हर एक सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक वीडियो देखिए। फिलहाल स्टूडेंट इस वीडियो में इतना ही, मैं अलविदा लेता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।